प्रिय छात्रों, इस वीडियो में हम काव्य के भेद के अंतर्गत प्रबंध काव्य एवं मुक्तक काव्य के बारे में जानेंगे। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि काव्य की परिभाषा क्या होती है, काव्य के पक्ष कौन-कौन से होते हैं और दृश्य काव्य एवं श्रव्य काव्य किसे कहते हैं। साथ ही हमने आपको यह भी बताया था कि दृश्य काव्य को श्रव्य काव्य में और श्रव्य काव्य को दृश्य काव्य में किस तरह से रूपांतरित करना संभव हो चुका है। अब इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि प्रबंध काव्य क्या होता है और मुक्तक काव्य क्या होता है, और प्रबंध काव्य के अंतर्गत महाकाव्य, खंडकाव्य, आख्यानक गीत तथा मुक्तक काव्य के अंतर्गत पाठ्य मुक्तक एवं गेय मुक्तक को भी हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि काव्य के अंतर्गत जो प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य हैं ये मूलतः श्रव्य काव्य के भेदों के अंतर्गत आते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं प्रबंध काव्य के बारे में। हमने काव्य के बारे में आपको बता दिया था। प्रबंध का आशय यह है कि अच्छी तरह से बंधा हुआ, इसमें एक विशेष कथा होती है। प्रबंध काव्य में क्या होता है, एक विशेष कथा या कहानी या घटनाक्रम होता है। कथा का वर्णन जिन छंदों के माध्यम से किया जाता है वे छंद एक दूसरे से आबद्ध होते हैं, अर्थात बंधे होते हैं। दूसरे शब्दों में हम यह भी कह सकते हैं कि उनमें पूर्वापर संबंध होता है। उन छंदों में पूर्वापर संबंध होता है, अर्थात एक दूसरे से संबंधित वो होते हैं। एक छंद का आशय समझने के लिए उसके ठीक पहले वाले छंदों का अर्थ समझना अति आवश्यक होता है। यदि हमने उन सभी छंदों को नहीं पढ़ा जो कि प्रबंध काव्य के अंतर्गत हैं, तो उनका अर्थ समझना हमारे लिए कठिन होता है। तो हमने समझा कि प्रबंध काव्य के अंतर्गत जो छंद होते हैं वे एक दूसरे से संबंधित होते हैं, यानी किसी छंद का अर्थ समझने के लिए उसके पहले वाले छंद का आशय समझना हमारे लिए आवश्यक होता है। उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर लिखा है एक उदाहरण, ताहि मारी मारुत सुत बीरा, बारिधि पार गयउ मत धीरा, तहाँ जाई देखी बन शोभा, गुंजत चंचरीक मधु लोभा। यह रामचरितमानस के अंतर्गत एक चौपाई है। इसका अर्थ यहाँ लिखा हुआ है, पवन पुत्र धीर बुद्धि वीर श्री हनुमान जी उसको मारकर समुद्र के पार गए। वहां जाकर उन्होंने वन की शोभा देखी, मधु अर्थात पुष्प रस के लोभ से भौरे गुंजार कर रहे थे। यहाँ पर एक शब्द आया है, पवन पुत्र धीर बुद्धि वीर श्री हनुमान जी उसको मारकर। अब यहाँ पर उसको मारकर, ये जो उसको शब्द है यह स्पष्ट नहीं कर रहा है कि किसको मारकर। तो अब हमें यदि यह समझना है कि किसको मारकर वीर श्री हनुमान जी समुद्र पार गए, तब हमें क्या करना होगा, ये वाली जो चौपाई है इसके पहले की चौपाई या जो भी छंद है उसको पढ़ना होगा, तभी हम इसका आशय समझ सकते हैं, अन्यथा नहीं समझ सकते। तो इस प्रकार प्रबंध काव्य में किसी भी छंद का आशय समझने के लिए उसके पहले वाले छंद का अर्थ समझना हमारे लिए आवश्यक होता है और इस प्रकार के काव्य को कहते हैं प्रबंध काव्य। अब हम जानते हैं कि मुक्तक काव्य किसे कहते हैं। मुक्तक काव्य, मुक्तक से आशय है जो मुक्त हो या जो निर्बंध हो, जो बंधा हुआ ना हो, इसलिए मुक्तक काव्य को निर्बंध काव्य भी कहते हैं। इसके छंद अर्थ की दृष्टि से पूर्वापर प्रसंगों से मुक्त होते हैं। हमने अभी आपको प्रबंध काव्य के अंतर्गत बताया कि इसमें किसी छंद का अर्थ समझने के लिए उसके पहले वाले छंद का अर्थ समझना जरूरी होता है। अभी हमने प्रबंध काव्य के अंतर्गत आपको बताया कि प्रबंध काव्य में किसी भी छंद का अर्थ समझने के लिए उसके पूर्वापर अर्थात पहले वाले छंद का अर्थ समझना आवश्यक होता है, परंतु मुक्तक काव्य में ऐसा नहीं होता। मुक्तक काव्य के अंतर्गत जितने भी छंद होते हैं वे सब स्वतंत्र होते हैं, उनमें कोई पूर्वापर प्रसंग नहीं रहता, या हम इसको यह भी कह सकते हैं कि किसी भी छंद का आशय मुक्तक काव्य के अंतर्गत समझने के लिए उसके पहले वाले छंद का आशय या अर्थ समझना आवश्यक नहीं होता। परिभाषा के रूप में हम मुक्तक काव्य को कह सकते हैं कि काव्य का वह रूप जिसमें एक ही छंद में एक विचार, एक भाव यानी भावना या एक अनुभूति अर्थात अनुभव को बिना किसी पूर्वापर संबंध के अपने आप में पूर्णता के साथ प्रस्तुत किया गया हो, मुक्तक काव्य कहलाता है। इसमें क्या होता है, मुक्तक काव्य में किसी एक विचार, एक भाव या भावना, एक अनुभूति या अनुभव को बिना किसी पूर्वापर संबंध के अपने आप में पूर्णता के साथ प्रस्तुत किया जाता है और ऐसे काव्य को मुक्तक काव्य कहते हैं। यह काव्य अपने आप में पूर्ण स्वतंत्र काव्य रचना या छंद, इसी को हम इकाई कह सकते हैं, होती है। इसकी पूर्णता के लिए ना तो इसके पहले और ना ही इसके बाद में किसी संदर्भ या कथा की आवश्यकता होती है। अर्थात कोई भी छंद हो वो अपने आप स्वतंत्र होता है। एक छंद अपना भावार्थ व्यक्त करने में सक्षम होता है या समर्थ होता है। बिहारी, कबीर, रहीम, मीराबाई, सूरदास, तुलसीदास आदि के पद या छंद मुक्तक काव्य के उदाहरण हैं। तुलसीदास जी ने मुक्तक काव्यों की रचना भी की है और इन्होंने प्रबंध काव्य की रचना भी की है।
जिसके अंतर्गत उन्होंने अनेक छंदों का प्रयोग किया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है कि यदि प्रबंध काव्य विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक काव्य एक चुना हुआ गुलदस्ता। यह आपको याद रखना है। यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है कि यदि प्रबंध काव्य विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक काव्य एक चुना हुआ गुलदस्ता। ऐसा किसने कहा था? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था। यहाँ पर मुक्तक काव्य का एक उदाहरण लिखा हुआ है जो कि मीराबाई द्वारा रचित है। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वस्तु अमूलक दी मेरे सदगुरु, कृपा कर अपनायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। यह मुक्तक काव्य का एक उदाहरण है जो कि मीराबाई द्वारा गाया गया था। हमें इसका आशय समझने के लिए किसी अन्य छंद की आवश्यकता नहीं है, अर्थात यदि हम इसका अर्थ समझना चाह रहे हैं तो हम यहीं से इसका अर्थ समझ सकते हैं। ना तो इसके पहले वाले छंद की हमें आवश्यकता है और ना ही इसके बाद वाले छंद की हमें आवश्यकता है। मुक्तक काव्य दो प्रकार के होते हैं, पाठ्य मुक्तक और गेय मुक्तक। इनके बारे में हम विस्तार से आगे के वीडियो में जानेंगे। पुनः यहाँ पर प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य के उदाहरण लिखे हुए हैं। फिर से उदाहरण के माध्यम से हम इनको समझने का प्रयास करते हैं। प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य। प्रबंध काव्य में मैंने आपको बताया कि प्रबंध काव्य के अंतर्गत जो छंद होते हैं उनका अर्थ समझने के लिए हमें उसके पहले वाले छंद की आवश्यकता होती है, अर्थात उसके अर्थ की आवश्यकता होती है। जैसे यहाँ पर एक छंद दिया हुआ है जो कि रामचरितमानस से लिया गया है। ताही मारी मारुत सुत वीरा, बारिधि पार गयउ मति धीरा, तहाँ जाई देखी बन शोभा, गुंजत चंचरीक मधु लोभा। इसका अर्थ यह है कि पवन पुत्र धीर बुद्धि श्री हनुमान जी उसको मारकर समुद्र के पार गए। वहां जाकर उन्होंने वन की शोभा देखी, मधु या पुष्प रस के लोभ से भौरे गुंजार कर रहे थे। अब यहाँ पर एक शब्द आया है उसको, तो इस उसको को समझने के लिए, अर्थात किस व्यक्ति या किस राक्षस के लिए ये है, उसको समझने के लिए हमें इस छंद के पहले वाले छंद को पढ़ना होगा या उसका अवलोकन करना होगा, तभी हम इसको समझ पाएंगे, अन्यथा नहीं समझ पाएंगे। तो इस प्रकार के काव्य को जिसमें छंद का अर्थ समझने के लिए उसके पहले वाले छंद के अर्थ की आवश्यकता होती है, प्रबंध काव्य कहते हैं। जबकि मुक्तक काव्य में किसी छंद का अर्थ समझने के लिए उसके पहले वाले छंद की आवश्यकता नहीं होती। जैसे यहाँ पर मीराबाई द्वारा गाया हुआ एक पद दिया हुआ है या छंद दिया हुआ है, जिसका आशय है कि मीराबाई कहती हैं कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, यानी कि मैंने राम रत्न प्राप्त किया है। वस्तु अमोलक दी मेरे सदगुरु, मेरे सदगुरु ने मुझे अमोल वस्तु प्रदान की है। कौन सी वस्तु प्रदान की है? राम रूपी रत्न प्रदान की है सदगुरु ने। और कृपा कर अपनायो, यानी कि मुझ पर उन्होंने असीम कृपा की है और मुझे अपनाया है और मैंने इस राम रत्न से जन्म जन्म की पूंजी प्राप्त कर ली है। तो छात्रों, हमने देखा कि प्रबंध काव्य क्या होता है और मुक्तक काव्य क्या होता है। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि प्रबंध काव्य के कौन से भेद होते हैं, अर्थात महाकाव्य, खंड काव्य और आख्यानक गीतों के बारे में हम जानेंगे। साथ ही मुक्तक काव्य के अंतर्गत जो पाठ्य मुक्तक व गेय मुक्तक होते हैं उनके बारे में भी हम जानेंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।